Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग infectious disease जो हमारा चैप्टर चल रहा था उसका नेक्स्ट लेक्चर, यानी कि ये लेक्चर नंबर फाइव है। टोटल एट लेक्चर्स हैं इसके अंदर, जहां पे आज हम लोग पढ़ेंगे gonorrhoea और syphilis को लेकर के, ठीक है। तो एक चीज मैं क्लियर कर दूं, आ, बच्चों को थोड़ा स्पेलिंग को लेकर के है, ठीक है ना। कई बार ओ लगाते भी हैं और कई बार ओ नहीं भी लगाते हैं, ठीक है ना, तो उससे कोई इश्यू वाली बात नहीं है। gonorrhoea की स्पेलिंग जो है, ठीक है। तो ये दोनों है क्या एक्चुअली? ये दोनों हमारे पास क्या है? एसटीडीज हैं। क्या है ये? एसटीडीज, यानी कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज, यानी कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो एसटीडीज क्या होती हैं? जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होती है, यानी कि ड्यूरिंग इंटरकोर्स या ड्यूरिंग सेक्स के दौरान जो डिजीज हमारी क्या होती है, एक इंसान से दूसरे इंसान को ट्रांसफर हो जाती हैं। तो यहाँ पर हम बात करें स्टार्टिंग में, तो हम लोग शुरुआत में एसटीडी को ही इंट्रोड्यूस कर लेते हैं कि आखिरकार एसटीडी होती क्या है। एक मिनट, यहाँ पर जरा, ओके, ठीक है। तो आप समझते हैं एसटीडी क्या है। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज, या कई बार लिखा होता है एसटीआई लिखा रहता है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इंफेक्शन, ऐसा भी लिखा रहता है, ठीक है ना। और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इंफेक्शन, जैसे यहां पे लिख दिया है मैंने, ये है क्या? ये are generally acquired by sexual contact, यानी कि ड्यूरिंग सेक्स के दौरान ये बीमारियां क्या होती हैं, जनरली आमतौर पर नब्बे से पचानवे परसेंट केसेस में ये बीमारियां ड्यूरिंग सेक्स के दौरान ही एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलती हैं। और भी तरीके होते हैं लेकिन ज्यादातर इसके थ्रू होता है। The bacteria, virus और पैरासाइट, कुछ भी हो सकता है, जिस जो भी कोई ऑर्गेनिज्म उसको कॉज कर रहा होगा, ठीक है। तो कह रहा था बैक्टीरिया, वायरस और parasite that cause sexually transmitted disease may pass from person to person. Bacteria, virus या पैरासाइट जो डिजीज को कॉज कर रहा है, ये पर्सन टू पर्सन पास हो सकता है इन ब्लड, खून के थ्रू, सीमेन, सीमेन स्पर्म को कहते हैं, और वेजाइनल और अदर बॉडीली फ्लूइड्स। यानी बॉडीली फ्लूइड से क्या मतलब है कि <clears throat> यानी कि यहां पे एक सीधा कॉन्सेप्ट समझे कि हमारी बॉडी का फ्लूइड, फ्लूइड मतलब जो हमारी बॉडी के अंदर से आ रहा है, पसीने की बात नहीं कर रहे, पसीने की बात नहीं, क्योंकि पसीना सिक्रीट होता है उसकी बात नहीं हो रही है। फ्लूइड में क्या क्या आ जाएगा, हमारा सलाइवा हो सकता है, ठीक है। दूसरा फ्लूइड क्या है, हमारा ब्लड हो सकता है, कहीं कट लग जाता है, दूसरे के बॉडी में टच हो गया, बॉडी में टच होने से मतलब नहीं है, अगर मान लो किसी को इन्फेक्शन है, उसका ब्लड निकल के दूसरे की बॉडी में टच हो रहा है और उसके भी जख्म था, तो वो जख्म से इन्फेक्शन अंदर चला जाएगा। सीमेन, स्पर्म इधर से उधर ट्रांसफर होता है। वेजाइनल फ्लूइड <laughs> जो म्यूकस वगैरह वेजाइना में निकलता है, ठीक है। तो ये सारे बॉडीली फ्लूइड कहलाते हैं, यानी कि बॉडी के अंदर पाए जाने वाले फ्लूइड जो जनरली एक इंसान से दूसरे इंसान को टच हो सकते हैं, खासकर ड्यूरिंग सेक्सुअल इंटरकोर्स, ठीक है ना। तो बात समझ में आ गई बॉडी फ्लूइड का मतलब। The contact is usually vaginal, generally contact कैसा होगा, वेजाइनल कॉन्टैक्ट होगा, ठीक है। ओरल हो सकता है, मुंह के थ्रू हो सकता है, यानी कि हम लोग स्मूच कर रहे हैं जो भी कुछ है उसके थ्रू भी जो सलाइवा हमारा चला लग जाता है। एनाल सेक्स, ठीक है, यानी कोई भी ऐसी चीज, हम कोई भी ऐसी एक्टिविटी कर रहे हैं जिससे कि दूसरे की बॉडी का फ्लूइड, बॉडी का फ्लूइड वो हमारे उसके पार्टनर को टच हो रही हो, ठीक है। But sometime they can spread, spread मतलब होता है फैलना, कई बार ये फैलते हैं through other intimate physical contact. Intimate का मतलब क्या हो गया, इंटीमेट होता है एकदम क्लोज, है ना, इंटीमेट मतलब होता है एकदम क्लोज, जैसे कि कितना क्लोज उतना क्लोज जिस जो कि हम लोग सेक्सुअल एक्टिविटी के दौरान आते हैं, है ना। तो कुछ और फिजिकल कॉन्टैक्ट होते हैं, यानी कि हम लोग काफी क्लोज हैं, उसके दौरान भी कई बार फैल जाता है, स्किन से स्किन टच हो रही है तो कई बार इसका इन्फेक्शन दूसरे स्किन, दूसरे की बॉडी में जा सकता है। तो ये जो एकदम क्लोज वाला आता है that is called intimate close, ठीक है, intimate physical contact. This is because some STD like herpes, कुछ एसटीडी ऐसी हैं, हर्पीज जो कि वायरस के थ्रू होता है, and HPV human papilloma virus are spread by skin to skin contact, है ना। आप सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं कर रहे लेकिन आप किसी को हग कर रहे हैं, गले मिल रहे हैं, ठीक है ना, हाथ पकड़ रखा है, तो अगर उसके बॉडी में इंफेक्शन है और आपके बॉडी को टच होता है तो स्किन टू स्किन भी ये प्रॉब्लम फैल सकती है, ठीक है। Sometime these infections can be transmitted non sexually, कई बार ये बिना सेक्स के भी फैल जाती हैं। कैसे? Such as from mothers to their infants, कई बार मां से बच्चे को, जो बच्चा जन्म लेने वाला है उससे हो जाएगा, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी और चाइल्ड बर्थ, और थ्रू ब्लड ट्रांसफ्यूजन और शेयर नीडल, या कई बार क्या है ब्लड ट्रांसफ्यूजन कर रहे हैं, जिसका ब्लड लिया हमने उसको बीमारी थी दूसरे को चढ़ा दिया तो हो सकता है, या शेयर नीडल, एक को इंजेक्शन लगाया उसी से दूसरे को लगा दिया तो बीमारियां फैल सकती हैं, ठीक है ना। तो ये तमाम चीजें थी, ये सब ऑलमोस्ट पता है तुम लोगों को, जस्ट रिवाइज कर रहे हैं क्योंकि आगे जाके ये सब बातें आएंगी तो हम फटाफट फिर आगे चैप्टर को दौड़ा देंगे। STD don't always cause symptoms, ऐसा नहीं है कि एसटीआई या एसटीडी हमेशा सिम्टम्स देंगी तुम्हें, पता चला अंदर बढ़ रही है लेकिन सिम्टम्स समझ में नहीं आते, कई बार ऐसा भी होता है। It is possible to contract sexual infection from people who, अच्छा ठीक है, it is possible to, it is possible to contact sexually transmitted infection from people who seem perfectly healthy and may not even know they have an infection. It is possible to contract, contract कह लो या फिर यहाँ पे एक वर्ड डाल देते हैं, it is possible to, uh, यहाँ पे कर देते हैं स्प्रेड, मतलब फैलना। It is possible to spread, ऐसा संभावना है कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज या infection from people who seem perfectly healthy. कई बार ऐसा हो सकता है जो जिसको इन्फेक्शन है वो परफेक्टली हेल्दी दिख रहा है, उसे कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन उसके अंदर इन्फेक्शन है और वो दूसरे को जब हुआ उसके अंदर सारे लक्षण दिखने लगे, ठीक है ना। And may not even know they have an infection, और उसको भी नहीं पता होता है जिसके अंदर इन्फेक्शन होता है, कई बार उसको भी नहीं पता होता कि मैं इन्फेक्टेड हूं, ठीक है ना। फिर वो किसी को हो जाता है दूसरे को, फिर दूसरा इंसान सोचता है कि यार अगला इंसान तो हेल्दी था, मुझे कैसे हो गया। तो ये सब चीजें होती हैं।
ठीक है, आगे आते हैं। कॉजेस क्या है? एसटीडी और STI can be caused by, ठीक है, बैक्टीरिया, जिसमें gonorrhoea, syphilis, chlamydia are example of STI that are caused by bacteria. तो ध्यान रखेंगे gonorrhoea और syphilis ये दोनों अपने कोर्स में किसके द्वारा हो रही हैं? बैक्टीरिया के द्वारा। तुम्हारा वन मार्क्स क्वेश्चन यहीं से बनता है, मार्क कर लेंगे इसे। वन मार्क्स क्वेश्चन क्या है कि बताओ gonorrhoea is spread by bacteria, virus, protozoan या फंजाई। तो याद रखें क्या है, बैक्टीरिया। इस तरह syphilis. Parasites, trichomoniasis is an STI caused by parasite, ठीक है, पता होना चाहिए, लेकिन अपने कोर्स में नहीं है। Viruses, STI causes by virus include HPV, genital herpes और एचआईवी, ये सब वायरस हैं, ठीक है, जिनके थ्रू ये सारी हमको क्या होती है, infectious disease लगती है जो एसटीडी कहलाती हैं, लेकिन ये भी अपने कोर्स में नहीं है। तो कह रहा there are more than twenty types of STD, बीस प्रकार से भी ज्यादा एसटीडीज हैं, जिसमें कुछ एग्जाम्पल की बात करें, chlamydia, genital herpes, gonorrhoea, HIV AIDS, इसको हम पढ़ चुके हैं एचआईवी एड्स को, एचपीवी पढ़े नहीं है तो शायद पढ़ेंगे आई थिंक, इसी में ही है, देखेंगे अभी आगे, ठीक है, प्यूबिक लाइस, ठीक है, syphilis, ट्राइकोमोनियासिस, ठीक है। तो अपने को अभी इस बार क्या कवर करना है, gonorrhoea और syphilis. बाकी चीजें जो है, बच्चा अगर तुम लोग क्यूरियस हो कि यार बाकी चीजें क्या है, तो गूगल पे जाओ देखो, जस्ट फॉर नॉलेज, लेकिन पढ़ाई के पर्पज से हमें केवल इन दो पे फोकस करना है। क्लियर है बात है? ओके, आ जाते हैं अपने gonorrhoea पे। किस पे आ जाते हैं? अपने gonorrhoea पे। तो gonorrhoea क्या कह रहा है? Gonorrhoea is caused by bacterium Neisseria gonorrhoea, gonorrhoeae, ठीक है, Neisseria gonorrhoeae. The gonorrhoea bacteria are most often pass from one person to another during sexual contact. अब देखो जो ऊपर का इंट्रो पढ़ा ना, फटाफट यहाँ पे होगा, ठीक है, कैसे फैलता है? During sexual contact including oral, anal, vaginal intercourse, है ना। सेक्सुअल कॉन्टैक्ट हम कैसा भी करें, ठीक है ना, क्योंकि अब सेक्सुअल कॉन्टैक्ट देखा जाए तो अलग-अलग तरीके से होता है, ओरल होता है, एनाल होता है, वेजाइनल इंटरकोर्स होता है। ऐसा नहीं है कि आप सोचो कि केवल वेजाइनल इंटरकोर्स से ही फैलेगा, आप किसी भी टाइप का फिजिकल इंटरकोर्स करेंगे उसके थ्रू फैल सकता है ये। Gonorrhoea infects both male and female, दोनों को इन्फेक्ट अफेक्ट करता है ये। Gonorrhoea most often affect the urethra, rectum और थ्रोट। गला, रेक्टम जो हमारा पार्ट है एनएस वाला, जहां पर कि जो फीसेस होती है इकट्ठी होती है, और यूरेथ्रा यानी कि जो हमारा यूरिन, यूरिन का लास्ट वाला जो पाइप होता है लास्ट में, जो पेनिस के अंदर पाया जाता है, जहां से यूरिन पास होती है, यूरेथ्रा, ठीक है। अब देखो ये जो सिर्फ चीजें हैं ना, ये यूरेथ्रा, रेक्टम, थ्रोट, ये उम्मीद करते हैं कि जब तुम लोगों ने फर्स्ट ईयर में एचएपी वगैरह पढ़ा होगा, तो इसीलिए यहाँ पर फटाफट चलने वाली बात होती है कि ये सारी टर्म्स तुम्हारे दिमाग में होनी चाहिए कि ये बॉडी का कौन सा पार्ट है। In female gonorrhoea can be infect the cervix. अब सर्विक्स समझते हो, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ा होगा, कुछ लोगों को पता ही नहीं होगा सर सर्विक्स क्या है, बता दो बता दो, सारे बताते चलूंगा तो लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये तुम लोगों को क्या करना है, जैसी सर्विक्स समझ में ना आए तुरंत रो यहाँ वीडियो पॉज करो, दूसरा क्या खोलो, पेज खोलो, किसका, गूगल बाबा वाला, टाइप करो सर्विक्स, तुरंत दिख जाएगा। बात समझ में आ रही है कि ये सारे टर्म्स फर्स्ट ईयर में ऑलरेडी कवर अप है, ठीक है। तो फीमेल्स में जनरली क्या, कौन सा पार्ट अफेक्ट होता है, सर्विक्स वाला पार्ट अफेक्ट होता है, ठीक है। Okay, gonorrhoea is most commonly spread during vaginal, oral, anal sex, ठीक है, बट बेबीज और infected mothers can be infected during child birth. जो बेबीज होते हैं या इन्फेक्टेड मदर्स होती हैं, ये जनरली चाइल्ड बर्थ के दौरान इन्फेक्टेड होती हैं। In babies gonorrhoea most commonly affect the eyes. Babies की बात करेंगे तो वहां पर उनकी आंखें अफेक्टेड हो जाती हैं, कंजक्टिवाइटिस हो जाता है, ठीक है। एब्सटेनिंग फ्रॉम सेक्स, एब्सटेनिंग मतलब सेक्स से बचाओ। अब सेक्स से बचाव से क्या मतलब है, यहां पे देखो सीधा सा फंडा ये है कि आप, है ना, यानी कि जो लोग होते हैं कई बार मल्टीपल पार्टनर्स, आपको पता नहीं है आजकल, है ना, जैसे कि हो गया है कि आजकल ट्रेंड सा चलता चला आ रहा है, वेस्टर्न कल्चर आ रहा है कि हाँ पार्टी में मिले और रैंडम कुछ भी हो रहा है करके, तो ये, ये चीज से बचना। आप अगले इंसान को नहीं जानते, अगले इंसान को नहीं जानते, हो सकता है उसको प्रॉब्लम हो और वो खुन्नस खाए बैठा हुआ, मैं तो फैलाऊंगा भाई, ठीक है, मेल हो चाहे फीमेल हो, ठीक है, तो बचना है इन सब चीजों से। तो abstaining from sex, using condom if you have sex and being a mutual, being in a mutually monogamous relationship. Monogamous, mutually, monogamous मतलब होता है सिंगल पार्टनर, मेल हो फीमेल हो, आप कोशिश करें जो आपका पार्टनर है आप उसी तक सीमित रहें। उसमें <coughs> फायदा क्या होता है, आपके पार्टनर को कोई प्रॉब्लम होगी तो आपको पता होता है कि हाँ उसको ये दिक्कत है, ठीक है। और जब मुझे प्रॉब्लम है तो मैं नहीं चाहूंगा, यानी कि जो दो लोग जो कपल हैं या मैरिड लोग हैं वो नहीं चाहेंगे कि अगर मुझको एक को दिक्कत होगी तो वो दिक्कत दूसरे को हो जाए, तो वो आपस में बात करते हैं, डिस्कस करते हैं। तो ऐसे केसेस में जो मोनोगैमी, सिंगल रहें, सिंगल रहने का मतलब है कि एक ही पार्टनर के साथ सीमित रहें, are the best way to prevent sexually transmitted infections, ठीक है। तो ये कुछ तरीके हैं। आगे आते हैं एटियोलॉजी, कौन कॉज कर रहा है, बैक्टीरिया, क्या नाम है, निजीरिया gonorrhoea. पैथोजेनेसिस की बात करें तो गोनोकोकाई, कोकाई का मतलब क्या होता है, ऐसे बैक्टीरिया जो गोल गोल होते हैं राउंड शेप के, उनको कोकस कहा जाता है ना। Gonococci adhere to epithelial cell, adhere मतलब चिपक जाता है, एपिथेलियल सेल्स। अब एपिथेलियल है, एच ए पी में पढ़े थे, सबसे ऊपरी की परत होती है सेल की, उसे चिपक जाएंगे। ऑफ यूरेथ्रा, यूरेथ्रा के, है ना, जब सेक्सुअल इंटरकोर्स किया तो जैसे कि मान लो ये यूरेथ्रा है, ठीक है, तो जब आपने सेंटर सेक्सुअल इंटरकोर्स किया तो देखो बताता हूं मैं, एक एग्जांपल दे यहाँ पर ले लेता हूं, हम्म, जैसे कि सपोज आप सेक्सुअल इंटरकोर्स कर रहे हो, ठीक है, ये आपका ग्लैंस पेनिस है, थोड़ा सा स्ट्रक्चर गड़बड़ हो गया, ठीक है ना, ये ग्लैंस पेनिस है, उसके बीच में क्या होता है, यूरेथ्रा होता है, स्ट्रक्चर देखा होगा इस टाइप से। तो जो सबसे अंदर की यहाँ की परत होगी ना, जिसे एपिथेलियल सेल कहते हैं, यहाँ पर आकर के क्या करेगा, ये चिपक जाएगा। और other mucosal surface through pili, pili क्या होते हैं, बैक्टीरिया के चारों तरफ पाए जाने वाले हेयर जैसे स्ट्रक्चर होते हैं, उससे जाकर चिपक जाएगा ये। Penetrate through the intercellular space, और फिर वो घुस के दो सेल्स के बीच में जाकर घुस जाएगा। Reach the sub epithelial connective tissue, और फिर सब एपिथेलियल उसके सेल के नीचे वाली जगह पहुंच जाएगा और इन्फ्लेमेशन कॉज करेगा। क्यों करेगा इन्फ्लेमेशन कॉज? ऑब्वियसली बात है, कोई अननोन चीज आई तो हमारी बॉडी उससे फाइट करना स्टार्ट करेगी। लीड्स टू क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, और यहां पर हमको लक्षण दिखाई देने स्टार्ट हो जाते हैं। इंक्यूबेशन पीरियड दो से आठ दिन का होता है और ये इसके लक्षण दिख जाते हैं हमको। तो किस तरह से ये पेनेट्रेट हुआ, फिर अपने लक्षण दिखाएगा, ठीक है। तो ये इसका हो गया पैथोजेनेसिस, किस तरह से इसने चीजों को क्रिएट किया। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात करें तो gonococci most often colonize the mucous membrane, mucous membrane में जाकर एक कॉलोनी बना लेंगे, इकट्ठे हो जाते हैं जाकर के और फिर वहां पे ग्रो करने लगते हैं। Of genito urinary tract, genital और यूरिनरी ट्रैक्ट है ना, जो हमारा जेनाइटल पार्ट होता है, यानी कि जो हमारा सेक्सुअल पार्ट है और यूरिनरी पार्ट ट्रैक्ट है उस रास्ते पर, और या रेक्टम में जाकर के। There are there the organism may cause a localised infection, वहां पर जहां पर ये कॉलोनी बना के इकट्ठे हो गए वहां पर ये लोकलाइज्ड इंफेक्शन, लोकलाइज्ड इंफेक्शन है ना, आसपास में इंफेक्शन जहां पर हम वहीं पर क्रिएट कर सकते हैं। With the production of pus और may lead to tissue invasion. Pus, pus पता है ना, जिसे हम लोग हिंदी में पीप भी बोल देते हैं, येलो येलो कलर का होता है, फोड़े से ऊपर जाता है, वो क्रिएट हो सकता है, आसपास के टिश्यू में जाके हमला करेगा। क्रोनिक इन्फ्लेमेशन एंड फाइब्रोसिस, और फाइब्रोसिस है ना, थोड़े से हार्ड टिश्यूज वगैरह हार्ड से हो जाएंगे, फाइबर टाइप के हो जाएंगे। A higher proportion of female than male generally asymptomatic. ये तो हो गया इसके क्या क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन के क्या क्या चीजें होंगी, ठीक है। कह रहा है फीमेल्स में ज्यादा होता है compare to, sorry, a higher proportion of females than males are generally asymptomatic. जो फीमेल्स होती हैं उनमें लक्षण जल्दी दिखते नहीं है। And this individual act as the reservoir for maintaining and transmitting gonococcal. अब यही से डेंजर है, ये लोग क्या है, रिजर्वायर है। रिजर्वायर क्या होता है, भंडार, यानी कि जिन फीमेल्स के अंदर ये बैक्टीरिया मौजूद है लेकिन उनके अंदर लक्षण नहीं है तो वो तो अपने आप को फिट कहेगा, सॉरी फीमेल वो अपने आप को फिट कहेगी। अब जो उसका पार्टनर है जिससे उसकी शादी हो रखी है, अब अगर वहां पे उनका इंटरकोर्स होता है तो पता ही नहीं चलेगा, पार्टनर को लगेगा भाई मेरी वाइफ तो क्या है, हेल्दी है, लेकिन यहां से उसके पार्टनर को ये हो जाएगा और उसके अंदर लक्षण दिखना स्टार्ट हो जाएंगे। एंड ट्रांसमिटिंग गोनोकोकल, और इस तरीके से क्या होता है गोनोकोकल, ये गोनोकोकल है ना, gonorrhoea से गोनोकोकल वर्ड बना हुआ है, ट्रांसमिट हो जाएगा। अब बात करें क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में हमने थोड़ा सा ये पढ़ा, अब देखते हैं जेनिटो यूरिनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन। अगर जेनिटल और यूरिनरी ट्रैक्ट में इंफेक्शन होगा तो क्या क्या दिखाई पड़ेगा। Acute infection in male, males के अंदर बहुत ही इंफेक्शन दिखाई पड़ेंगे जबरदस्त तरीके से।
In males yellow purulent, purulent होता है पस, पीप, यूरेथ्रल डिस्चार्ज, यानी कि यूरेथ्रा से, यानी कि जब आप टॉयलेट करेंगे, ठीक है, या इंटरकोर्स करते हैं तो उस, जो आपका स्पर्म निकल के आएगा उसमें कुछ येलो येलो पस टाइप का रहेगा और पेनफुल यूरिनेशन, पेशाब आएगी तो बहुत दर्द रहेगा। In female infection occur in the endocervix, cervix के थोड़ा सा अंदर की तरफ रहता है, and extend to the urethra, और यूरेथ्रा तक इन्फेक्शन फैलता चला जाता है। अब बेटा मैं ये उम्मीद कर रहा हूं, देखो फिर कह रहा हूं मैं एंडोसर्विक्स एंड ये, अब यहां पर ह्यूमन एनाटॉमी और स्ट्रक्चर हम लोग पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पर अब स्ट्रक्चर कुछ लोगों को इमेजिन नहीं हो पा रहा होगा, फर्स्ट ईयर नहीं पढ़ी होगी अच्छे से, तो मैं फिर कह रहा हूं जहां पर एंडोसर्विक्स और ये बोलते हैं अगर बात में वो चीज इमेजिन नहीं हो पाती है तो तुरंत जाके पिक्चर जरूर देखें, उसको इमेज को देखते हुए पढ़ाई करेंगे तो बहुत अच्छी पढ़ाई होगी, ठीक है ना। यूरेथ्रा वगैरह सब हम लोग फर्स्ट ईयर में पढ़ चुके हैं। एंड वेजाइना, इसीलिए ह्यूमन एनाटॉमी को फर्स्ट ईयर में डाला गया है ताकि एक एक पार्ट को अच्छे से हो जाए। जब हम इन्फेक्शन और डिजीज को पढ़ते हैं तो उस पार्ट का जब जिक्र आता है तो वो दिमाग में पिक्चर रहे, ठीक है। अब greenish yellow cervical discharge, cervical discharge cervix से एक ग्रीनिश, ग्रीनिश येलो टाइप का एक चिपचिपा पदार्थ जैसे निकलेगा, इज मोस्ट कॉमन, काफी कॉमन है ये, often accompanied by inter menstrual bleeding. और कई बार क्या होगा, एक मेंस्ट्रुएशन से दूसरे मेंस्ट्रुएशन, यानी कि एक ब्लीडिंग हुई, अगली ब्लीडिंग कब होती है 28 दिन के बाद एक साइकिल होती है, लेकिन उसके बीच में भी कई बार ब्लीडिंग आ सकती है, ठीक है। ये तुम्हारे फीमेल के लक्षण है। Genital infection include acute purulent urethritis, purulent बता चुका हूं मैं, पस रहता है, ठीक है। यूरेथ्राइटिस, यूरेथ्रा में इंफेक्शन हो जाएगा, प्रोस्टेटाइटिस, प्रोस्टेट ग्लैंड का इंफेक्शन हो जाएगा, एंड एपिडीडाइमिटाइटिस, ठीक है ना, यानी कि एपी, जो एपिडाइ एपिडीडाइमिस होता है मेल्स के अंदर, उसमें इंफेक्शन हो जाएगा in males, and acute cervicitis in females, female में सर्विक्टिस, सर्विक्स और ये सारे ऊपर के क्या थे, मेल के लक्षण थे। द डिजीज में प्रोग्रेस टू यूट्रस, डिजीज धीरे धीरे सर्विक्स से होते हुए नीचे यूट्रस में आ सकती है। अब जिसको पिक्चर इमेजिन याद अच्छा सर्विक्स ऊपर होता है, यूट्रस नीचे होता है, वो तो समझ जाएगा। Causing salpingitis, inflammation of the fallopian tube, ठीक है, तो सारे नाम है ये। सेल्पिंजाइटिस, फेलोपियन ट्यूब का इन्फ्लेमेशन हो जाना, pelvic inflammation disease, PID and fibrosis, यानी कि जो कमर के आसपास दर्द वगैरह बना रहता है वो होता है, ठीक है। तो बेटा यहां पर क्या है, बहुत सारे टर्म्स हैं, दो चार अपने मनपसंद के जो याद कर सको उनको याद करना, बाकी छोड़ देना, लेकिन जो याद करो वो अच्छे से याद होने चाहिए। बट मैं कहूंगा ये क्या अपना pharmacotherapeutics है, ठीक है, यहाँ पे तो इतनी दिक्कत नहीं है, लेकिन टर्म्स सारे अच्छे से जरूर याद करना, ठीक है, क्योंकि फ्यूचर में जब तुम लोगों को एग्जिट एग्जाम से सामना होगा, जो बच्चे बच गए हैं उनकी अलग बात है, जिनका होना है, जिनका सामना होगा तो उनको टर्म्स याद रखना जरूरी है, क्योंकि टर्म से कई बार क्वेश्चन उल्टा बन के आता है।
Pelvic inflammatory disease में कॉज स्टेरिलिटी, एक्टॉपिक प्रेगनेंसी, जो पीआईडी होता है उसकी वजह से बांझपन आ सकता है, एक्टॉपिक प्रेगनेंसी हो सकती है। एक्टॉपिक प्रेगनेंसी मतलब बच्चा जो बन जाता है उसको जाके यूट्रस में चिपकना चाहिए पर और वहां पे ग्रो करना चाहिए, बट वो यूट्रस में ना चिपक करके फैलोपियन ट्यूब में कहीं चिपक जाएगा, तो फैलोपियन ट्यूब में जगह होती नहीं है, फिर अल्टीमेटली सर्जरी करके उसको हटाना पड़ता है, ठीक है। That is called ectopic pregnancy, मतलब यूट्रस में बच्चा ना चिपक करके जो एम्ब्रियो होता है वो किसी और पार्ट में जाके चिपक जाता है। और पेरीनेफ, perihepatitis also referred as Fitz Hugh Curtis syndrome, है ना, ये तुम्हारा पेरी हेपाटाइटिस, हेपा मतलब समझी गए होगे, लिवर वाले प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये सारा जो पार्ट हमने पढ़ा यहां पर, ये क्या था, जेनाइटो यूरिनरी ट्रैक्ट में जो इंफेक्शन होगा उसके क्या क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन रहेंगे। तो मैं फिर कह रहा हूं सारे पढ़ने की जरूरत नहीं है, लिख करके जेनाइटो यूरिनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन लिख करके अपना मेन मेन लिख लोगे, जैसे सर्वाइकल डिस्चार्ज है, ठीक है, उसके बाद क्या लिख लोगे, प्रूलेंट यूरेथ्राइटिस, प्रोस्टाइटिस, एपिडिडिमाइटिस, ठीक है ना, पीआईडी, सेल्पिंजाइटिस, ये वर्ड याद कर लोगे, पर्याप्त है, है ना। बताऊंगा जब अभी फाइनल एग्जाम से पहले मैं एक पेपर को सॉल्व करके बकायदा उसके आंसर्स लिख के कि कैसे आंसर लिखोगे तो बेस्ट रहेगा, ठीक है, वो सब समझाऊंगा पॉइंट वाइज जो बताता हूं मैं हमेशा। रेक्टल <coughs> इन्फेक्शन, अगर रेक्टम, रेक्टल में इन्फेक्शन होता है तब क्या होगा, Prevalent in men, rectal infection generally man में पाया जाता है, who have sex with man, है ना, मैन टू मैन जो इंटरकोर्स करते हैं, मैन टू मैन कौन होते हैं जो, हाँ यस हम सबको पता है आजकल जो है जो होमोसेक्सुअल है ना, जैसे फीमेल फीमेल, खैर फीमेल फीमेल में नहीं हो सकता, man to man anal sex होता है, ठीक है, जो लोग गे होते हैं, ठीक है। तो ये बात हम सबको पता है, गे एक बीमारी नहीं है, गे क्या होता है, ठीक है ना, गे और लेस्बियन, इसमें क्या होता है, सिर्फ हमारा थोड़ा सा नर्वस सिस्टम का जो सिस्टम होता है वो थोड़ा सा चेंज रहता है, तो अट्रैक्शन सेम, सेम सेक्स के लिए अट्रैक्शन रहता है, अपोजिट सेक्स के लिए अट्रैक्शन हमारे दिमाग में नहीं आता है। खैर वो बातें बाद में करेंगे। तो man who have sex with man, है ना, जब मैन टू मैन सेक्स होता है तो वो लोग एनाल सेक्स करते हैं, उस केस में रेक्टल इंफेक्शन होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। Rectal infection are characterized by constipation, constipation हो जाएगा, पेनफुल डिफिकेशन, जब आप फीसेस करेंगे, पॉटी करेंगे तो दर्द होगा, और जब पॉटी करेंगे तो साथ साथ में आपको येलो येलो डिस्चार्ज निकल सकता है, जो कि पस होता है एक्चुअली, पस समझते हो ना, ठीक है। फेरेंजाइटिस, ये ओरल सेक्स की निशानी है। फेरेंजाइटिस इज कॉन्ट्रैक्टेड, अरे कॉन्ट्रैक्टेड कैरेक्टराइज्ड है ये, पीछे भी बेटा सही कर लेना इसको, दिस इज कैरेक्टराइज्ड, मैं भी चक्कर में पड़ा हुआ था, ये क्या लिखा हुआ है। Pharyngitis is characterized by oral genital contact, है ना, यानी कि यहां पर सीधी सी बात है, फेरेंजाइटिस गले में प्रॉब्लम कब आएगी, जब आप क्या करते हैं, ओरल सेक्स करते हैं। क्या करते हैं, ओरल सेक्स। भाई यही तो जरिया है कि Oral sex, oral sex करते हैं तो आपको फेरेंजाइटिस हो जाएगा, गले की प्रॉब्लम हो सकती है, मेल फीमेल किसी को भी जो भी ओरल कर रहा है। Infected individual may show a purulent pharyngeal exudates, ठीक है ना। तो यहां पर क्या रहेगा, पस वाला एक हो सकता है निकलना स्टार्ट हो जाए गले से। तो ये सब बेटा कुछ बच्चे देखो, कुछ बच्चे क्या है हंसी में आ जाते हैं, तुम लोग फार्मासिस्ट हो, ये सब चीजें समझनी है, ठीक है ना, कि एक्चुअली जो एसटीडीज हैं जनरली क्या देखो, एक तो नॉर्मल होता ही होता है। अब जैसे जिन लोगों को क्या हो रहा है, फेरेंजाइटिस हो रहा है, this is, ठीक है, तो ये छोड़, <laughs> इसका कुछ और कभी और बात करेंगे इसके ऊपर, ठीक है, आगे आते हैं। ओके, फेरेंजाइटिस हो गया। ऑप्थेल्मिया नियोनेट्रम, मेरा कहना मतलब बस ये था कि आप इस चीज को समझें और जो लोग आपके पास एज ए पेशेंट आएंगे तो उनके ऊपर कभी भी हंसना नहीं है, ठीक है। कभी ऐसी कोई चीज होती है आप लोगों को पता होता है कि अगर फेरेंजाइटिस किसी को है तो ऑब्वियसली बात है उसने ओरल सेक्स किया होगा, तो हंसना नहीं है, चीजों को समझना है और एज ए फार्मासिस्ट फिर क्या करना है, अगले इंसान को गाइड करना है। ओके, ठीक है। ऑप्थेल्मिया न्यूनेट्रम, ऑप्थेल्मिया यानी कि ऑप्था आंख से हो गया, this infection of conject conjunctival sac, यहाँ पे जो पाउचेस होते हैं आंखों के अंदर, यहाँ कंजक्टिवल सैक होते हैं, is acquired by newborn during passage through the birth canal of infected mother. जो मदर इन्फेक्टेड होती है और जब वो बाहर आ रहा होता है बर्थ कैनाल से, तो उसकी आंखें क्या होती हैं, इन्फेक्टेड हो जाती हैं। If untreated acute conjunctivitis may lead to blindness, अगर उसको ट्रीट ना किया जाए तो अल्टीमेटली वो अंधा बच्चा हो सकता है, बच्चा अंधा हो सकता है। डिसेमिनेटेड इन्फेक्शन, डिसेमिनेट मतलब पूरी बॉडी में फैलता हुआ। अच्छा, ऊपर जो हमने पढ़ा ये आंख का था, ये गले का था, ये रेक्टम का था, पीछे वाला, ठीक है, यूरो जेनाइटो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन था, मतलब बॉडी का कोई एक पार्ट अफेक्टेड था। लेकिन ऐसा भी हो सकता है डिसेमिनेटेड इन्फेक्शन कि ये इन्फेक्शन आपकी पूरी बॉडी में फैल जाए। कैसे? अगर ब्लड में चला गया तो, ठीक है, तो पूरी बॉडी में फैलेगा। Most strains of gonococci have a limited ability to multiply in the blood stream, ठीक है, ज्यादातर स्ट्रेन्स की एबिलिटी होती है कि लिमिटेड एबिलिटी होती है कि ब्लड स्ट्रीम जाके मल्टीप्लाई कर सके। बेटा ये बात समझना जो मैं अलग अलग समझा रहा हूँ, ये ये नॉलेज पर्पज से काफी ज्यादा जरूरी है, ठीक है। बाद बाकी हेडिंग डाल के आप लोग एक एक लाइन में इसको फिनिश कर सकते हैं जब एग्जाम की बारी आएगी, दो या तीन नंबर के हिसाब से, ठीक है। Therefore bacteria with gonococci is rare, और इसी वजह से बैक्टेरेमिया यानी कि ब्लड वाला गोनोकोकाई बहुत ही रेयर है, बहुत ही कम है। हाउएवर, हालांकि some strains of gonorrhoea do invade, कुछ जो स्ट्रेन्स हैं, कुछ जो प्रजातियां हैं, जैसे कि प्रजातियां मतलब क्या हो गया gonorrhoea के, जैसे हम लोग इंसान हैं, हम लोग कई सारी क्या है प्रजातियां हैं, है ना, इंडियन, अमेरिकन, नाइजीरियन, चाइनीज, वैसी कुछ कुछ प्रजातियां ऐसी हैं जो ब्लड स्ट्रीम में घुस जाएंगी and may result in disseminated infection, जिसकी वजह से पूरी बॉडी में इंफेक्शन फैलेगा। In which organism can cause fever आ सकता है उसको, पेनफुल प्यूरुलेंट अर्थराइटिस हो जाएगी, ठीक है, हर साइड में पस वगैरह जमा हो जाएगा। And small single scattered pustule, पूरी बॉडी में फैले हुए पुस्ट्यूल दानेदार, है ना, स्किन पे आ जाएगा। हुज बेस बिकम एरिथ्रोमेटस, उस दाने का जो बेस रहेगा नीचे लाल लाल रहता है, ठीक है, ड्यू टू डायलेशन और कंजेशन ऑफ कैपिलरीज। क्यों होता है लाल लाल? क्योंकि जहां पे वो दाना निकला है उसके नीचे जो कैपिलरीज होती है डायलेट कर जाती हैं। नेक्रोसिस हो सकती है, नेक्रोसिस समझते हो ना बेटा, नेक्रोसिस कमेंट करो, नेक्रोसिस क्या होती है। Disseminated infections are seen in both men and women but are more common in women. Again women में ज्यादा कॉमन है, particularly during pregnancy and menses. छोड़ सकते हैं इस लाइन को, इस लाइन को भी छोड़ सकते हैं। तो हमें समझना है डिसेमिनेटेड इन्फेक्शन होता क्या है, ठीक है, और ये कहां फैलता है। अब आगे सिंपल है, नॉन फार्माकोलॉजिकल क्या करना है, हमें सेक्सुअल एजुकेशन और काउंसलिंग लेनी चाहिए, प्रैक्टिसिंग सेफर इंटरकोर्स, है ना, हमें सेफ इंटरकोर्स को प्रैक्टिस करना चाहिए, कॉन्डम वगैरह यूज करने हैं। कंप्लीशन ऑफ थेरेपी, अगर बीमार हो गए हो तो ये नहीं कि चार दिन दवाई खा ली और फिर आराम पड़ेगा तो छोड़ दिया, दवाई तब तक खानी जब तक डॉक्टर कहता है। Performing follow up test, follow up test यानी कि जब ठीक हो चुके हो उसके बाद ही महीने दो महीने बाद टेस्टिंग होती है इसकी, तो वो करवाने हैं आपको। प्रोविजन ऑफ हेल्थ एजुकेशन, और जहां तक हो सके लोगों को हेल्थ एजुकेशन देने की जरूरत है regarding sexual disease. Pharmacological management ये पूरा नहीं छापना है, ठीक है, हो सकता है यहाँ क्लियर ना आ रहा हो, लेकिन जो तुम लोगों को नोट्स मिलेंगे उसमें ये चीजें क्लियर दिखाई दे जाएंगी। जैसे यहाँ टाइप लिखा हुआ अनकॉम्प्लिकेटेड गोनोकोकल, जो कि कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, ठीक है, इन्फेक्शन ऑफ सर्विक्स, यूरेथ्रा और रेक्टम, तो ये चाहो तो छोड़ सकते हो, दवाइयां डायरेक्ट याद रख सकते हो। क्या क्या है, सेफ्ट्रायोजोन, एजिथ्रोमाइसिन, ठीक है, या सेफेक्सिम और एजिथ्रोमाइसिन, या सेफेलो, अगर किसी को सेफेलोस्पोरिन एलर्जी है तो जेमीफ्लॉक्सासिन और एजिथ्रोमाइसिन, तो ये दवाइयां याद रख सकते हो, ठीक है, या तो रखनी पड़ेंगी। एजिथ्रोमाइसिन के साथ एलर्जी है तो सेफ्ट्रायोजोम और डॉक्सीसाइक्लिन, बात समझ में आ रही है? अगर किसी को एलर्जी होती है तो चेंज कर देंगे। Uncomplicated gonococcal infection of pharynx, गले का हो जाएगा तो सेफ्ट्रायोजोम और एजिथ्रोमाइसिन, और गोनोकोकल अर्थराइटिस है तो सेफ्ट्रायोजोन, एजिथ्रोमाइसिन, और अल्टरनेटिव में क्या है, सेफ्ट्रायोजोन और एजिथ्रोमाइसिन। अच्छा, ये इसका ये I am है, ये वन ग्राम है आईवी, ये एट आवरली लेनी है हमको, ठीक है। नेक्स्ट है मेनिंजाइटिस या एंडोकार्डियाटिस, ठीक है, दिमाग में अगर हो जाता है तो मतलब दो ही है, सेफ्ट्रायोजोन, एजिथ्रोमाइसिन, तीन चार दवाइयां याद रख लोगे, ठीक है। तो ड्यूरेशन ऑफ थेरेपी याद रखने की जरूरत नहीं है हमें। फार्माकोलॉजिकल में कौन कौन सी दवाइयां हम चलाएंगे, किस कॉम्प्लिकेशन में कौन सी है, तो ये सब सबसे पहले क्या याद, सबसे पहले क्या याद करोगे, इन बीमारियों को याद करोगे, ठीक है ना, बीमारी नहीं सॉरी, इन दवाइयों को याद करोगे, कौन कौन सी दवाइयां हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। ये दवाइयां याद करना मुश्किल नहीं है तुम लोगों को, है ना, ये जो क्लैरिटी है वो तुमको पीडीएफ में क्लैरिटी मिल जाएगी। क्लियर हो गया, ठीक है। तो ये अपना वाला पार्ट खत्म हो जाता है। नेक्स्ट हम लोग आते हैं syphilis पे, ठीक है ना, ये भी एसटीडी है। तो आओ देखें फटाफट इसको खत्म करें हम लोग। तो क्या कर रहा है, syphilis is a systemic, systemic का मतलब क्या हो गया, सिस्टेमिक का मतलब एक तरह से हमारे ब्लड में जाएगा ये, है ना, पूरी बॉडी में फैलेगा। Sexually transmitted disease caused by the Treponema pallidum, pallidum bacterium. The three means of syphilis transmission are, किन तीन तरीकों से ट्रांसमिट हो सकता है उसकी बात कर लें। तो syphilis क्या है, एक एसटीडी है और ये सिस्टेमिक एसटीडी है, पूरे ब्लड में होगी हमारे, ठीक है। किस आ, कौन सा बैक्टीरिया करता है उसकी बात होगी, किस किस तरीके से फैलेगा ये। तो पहला तरीका तो वही है, person to person via vaginal, anal और ओरल सेक्स, ठीक है। Direct contact with the syphilis chancre. Chancre क्या होता है, syphilis का एक जैसे कि नहीं छोटा सा फुंसी फूट जाती है तो जख्म जैसा हो जाता है, तो वो जख्म syphilis, syphilis जब होगी तो ऐसा जख्म बन जाता है एक, ठीक है ना। डालना उस पर <clears throat> net पे तो जख्म दिखाई पड़ेगा। कहाँ दिखाई पड़ेंगे वो जख्म, होंठ पे भी हो सकता है या पेनिस पे दिखाई पड़ जाएगा या वेजाइनल पार्ट के आसपास दिखाई पड़ जाएगा वो जख्म जैसी चीज, ठीक है। उसको हम लोग कैंकर कहते हैं, ठीक है। तो ज्यादा उसके टच में आ जाए। Person to person during foreplay हो सकता है, even when there is no penetrative sex, much less common है ना, पेनिट्रेटिव सेक्स नहीं हुआ, फोर प्ले हो रहा है, हक किया हुआ है या टच किया हुआ है, तो उस केस में भी ये फैल सकता है। Pregnant mother with syphilis to foetus, ठीक है, तो प्रेग्नेंट मदर को, प्रेग्नेंट मदर से फीटस को जा सकता है ये, ठीक है। तो ये तीन कंडीशन है, वही वाली सेम कंडीशन है जो ऊपर थी, तो वही वाली यहाँ पे कंडीशन लिख दो किस किस तरीके से फैलता है ये। एटियोलॉजी की बात करें, कौन कॉज कर रहा है, बैक्टीरिया, क्या नाम है, ट्रिपोनीमा पैलिडम। पैथोजेनेसिस की बात करें तो क्या कह रहा है, inoculation with Treponema pallidum. Inoculation का मतलब क्या हो गया, इनोकुलेशन का मतलब हो गया कि इंफेक्शन लगा, मतलब किसी को इंफेक्शन था, किसी ने किसी को टच कर दिया तो इनोकुलेट हो गया, उसके अंदर चला गया। From direct contact with infected lesion, lesion होता है जख्म, है ना। यहाँ पे क्या हो रहा है, कैंकर बन जा रहा है, कैंकर यानी कि जख्म जो है उससे डायरेक्ट टच में आ गया, इंफेक्शन हो गया। अब क्या होगा, जो ये बैक्टीरिया है पेनिट्रेट करेगा म्यूकस मेम्ब्रेन को and microscopic abrasions in the skin, ठीक है ना, जो छोटे मोटे घाव या जख्म जैसे खुले हुए होते हैं ना स्किन के, उसके अंदर पेनिट्रेट करता हुआ अंदर चला जाएगा। फिर क्या होगा, प्राइमरी syphilis हो जाएगी। इसका 10 से 90 दिन का इंक्यूबेशन पीरियड होता है, मतलब पनपने का पनपने का समय, कब कितने दिनों में पनपेगा, फलेगा, फूलेगा, 10 से 90 दिनों में होता है, इसको प्राइमरी कहते हैं। प्राइमरी syphilis लेफ्ट अनट्रीटेड और अनरिस्पॉन्सिव टू थेरेपी, ठीक है ना, प्राइमरी syphilis जो ठीक ना हो पाई या थेरेपी को उसने अनरिस्पॉन्स किया, मतलब जो थेरेपी चलाई उससे वो ठीक नहीं हुआ, तो क्या हो जाएगा, सेकेंडरी syphilis हो जाएगी, ठीक है। अब क्या होगा, वीक या महीनों में, इसके बाद इसको हफ्ते लग सकते हैं, महीनों लग सकते हैं, आफ्टर प्राइमरी syphilis हो जाती है ये, ठीक है। अब जो स्पायरोकीट होता है, जो इसके अंदर का जो स्पायर, स्पाइरल शेप का रहता है, तो हम क्या बोल देते हैं, स्पायरोकीट बोल देते हैं उस बैक्टीरिया को। Multiply and spread throughout body with varying dermal and systemic manifestation. जो स्पायरोकीट है, बैक्टीरिया कीटाणु है, वो मल्टीप्लाई करेगा, फैलेगा और डर्मल और सिस्टेमिक यानी कि खून के अंदर और हमारे स्किन के ऊपर अलग अलग तरह के मैनिफेस्टेशन, क्लिनिकल लक्षण दिखाना शुरू करेगा ये। अब सेकेंडरी syphilis लेफ्ट अनट्रीटेड और अनरिस्पॉन्सिव टू थेरेपी, अगर ये वाली syphilis भी अनट्रीटेड रह जाती है, ठीक नहीं होती है और थेरेपी से भी कवर नहीं होती है, तो लेटेंट syphilis हो सकती है, ठीक है। Occurs when secondary syphilis resolve, यानी कि क्या हो गया कि हमको ऐसा लगा कि सेकेंडरी syphilis ठीक होगी, लेकिन वो ठीक नहीं हुई थी, उसके कीटाणु अभी रह गए थे, तो ये लेटेंट फेज में चला जाएगा, यानी कीटाणु अंदर है लेकिन समझ में नहीं आ रहा है। या डायरेक्ट चला जाएगा टर्सरी, यानी कि यहां से कहां चला जाएगा, अगर ये ठीक नहीं हो पाई तो टर्सरी स्टेज आ जाएगी। यहां पर बहुत कम होती है टर्सरी स्टेज, ऑकर्स मंथ और महीनों और साल लग जाते हैं आफ्टर प्राइमरी लेसन्स। अब जो लेटेंट में चला गया है वो फिर वो भी अल्टीमेटली कहां जाता है, टर्सरी स्टेज में जाता है। तो अल्टीमेटली प्राइमरी से कहां जाना है, टर्सरी, जो लास्ट स्टेज आती है इसकी, ठीक है ना, सबसे बदतर स्टेज होती है वो। इस तरीके से ये प्रोग्रेस करते हैं। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात करें तो बेटा ध्यान रखेंगे यहां पर अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, जैसे कि प्राइमरी है, प्राइमरी स्टेज में हमें कैंकर दिखाई पड़ सकता है, regional lymph, regional lymphadenopathy, lymph, lymph से याद रखेंगे, जगह जगह के लिम्फ जो होते हैं बॉडी में अलग अलग जगह पर स्वेल कर जाएंगे, सूज जाएंगे। सेकेंडरी स्टेज में अगर आ जाएंगे तो रैशेस है ना, लालपन दिखाई पड़ेगा कई जगहों पे, फीवर आ सकता है, मलाइस, बेचैनी रहेगी, लिम्फेडेनोपैथी रह जाएगी, म्यूकस लेसन्स है ना, जगह जगह जख्म से होंगे जिसके अंदर म्यूकस निकल रहा होगा। देन है कॉन्डाइलोमा, जो भी एक तरह क्या है, ये जख्म होता है हमारा पास, ठीक है ना, एक तरह का जो हमारी स्किन होती है वो हार्ड पत्थर जैसी हो जाती है, खासकर पेनिस के आसपास या वेजाइना के आसपास या एनस के आसपास। एलोपेशिया, बाल झड़ सकते हैं, मेनिंजाइटिस, हेडेक, ये सारे लक्षण हैं सेकेंडरी वाले के। लेटेंट, लेटेंट वाले कोई लक्षण ही नहीं है, एसिम्टोमेटिक होता है। टर्सरी की बात करें तो अगर कार्डियोवास्कुलर syphilis है तो एरोटिक एन्यूरिज्म, एन्यूरिज्म एक तरह का हो गया क्या, हमारी जो नसें वगैरह हैं वो डैमेज होना स्टार्ट हो जाएंगी। एरोटिक रीगर्गी, रीगर्गिगेशन, जो हमारे हार्ट के जो वाल्व हैं वो प्रॉपर काम नहीं करेंगे। कोरोनरी आर्टरी और ऑस्टियल स्टेनोसिस, ठीक है ना, आर्टरी की प्रॉब्लम हो जाएगी हार्ट की। न्यूरोसिफिलिस हो जाएगी तो यहां पर क्या है, एसिम्टोमेटिक रहेगा तो ना कोई लक्षण नहीं आएगा। एक्यूट सिफिलिक मेनिंजाइटिस हो जाएगा, न्यूरोसिफिलिस मतलब दिमाग में चली गई हमारे, ठीक है। एक्यूट हो जाएगा तो हेडेक, मेनिंजाइटिस, इरिटेशन, कंफ्यूजन हो जाएगा। मेनिंजोवेस्कुलर हो जाएगा तो क्रैनियल नर्व पाल्सिस, दिमाग की नसें हैं वो डिजेनरेट होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो इस तरीके से तुम्हें सारे नहीं, प्राइम, सेकेंडरी, लेटेंट और टर्सरी में एक दो का याद कर लोगे, ठीक है, जो तुम आसानी से याद रख सकते हो। जैसे टैबिस डॉर्सलिस, ये भी क्या है, नसें डिजेनरेट हो रही हैं, सब याद रखने की जरूरत नहीं है। आई का याद रख सकते हो, कॉन्जेनिटल तो अर्ली आ जाएगा, इसमें क्या हो जाएगा, ठीक है, कॉन्जेनिटल होता है पैदाइशी, बर्थ के समय, अर्ली और लेट, इसमें एक एक दो दो वर्ड याद रख लोगे और खत्म कर दोगे। तो बहुत ज्यादा नहीं, चार चार पांच पांच याद कर लो। प्राइमरी, सेकंड, टर्सरी इस, इस तरह दे दोगे, प्राइमरी, सेकंडरी, लेटेंट के दो दो लक्षण दे दोगे, मोर देन इनफ है, इससे ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है।
Now non pharmacological same जो ऊपर हमने उसके पढ़े थे, ठीक है, sexual education counselling, practising safer intercourse, complete, completion of therapy, therapy complete करेंगे, then provision of health education और फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमको कुछ पेंसिलिन हम इस्तेमाल करते हैं, प्रोकेन पेंसिलिन, पेंसिलिन जी या बेंजोथिन पी, और टेट्रासाइक्लिन इस्तेमाल कर सकते हैं, डॉक्सीसाइक्लिन, मैक्रोलाइड्स, एरिथ्रोमाइसिन और सेफलोस्पेरिन, सेफ्ट्राजोन या सेफेक्सिन। तो देखा पहले वाला इससे लिंकअप तो खटाक से फटाक से खत्म हुआ ये, ठीक है। तो ये हमारा छोटू मोटू लेक्चर हो गया ये, और ये अपना mind nurture ऐप आ गया, ठीक है। तो बेटा पढ़ाई करनी है, रिवाइज करना है, ठीक है। लाइफ में अप एंड डाउन आते रहेंगे, ठीक है, प्रॉब्लम्स आती रहती हैं, लेकिन हमें उन प्रॉब्लम से भी लड़ना है और आगे बढ़ते चलना है। तो ध्यान रखें, कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कॉल करें। कई बार ऐसा हो जाता है कि मैं कॉल रिसीव नहीं कर पाता हूँ कुछ बच्चों के, तो बिल्कुल परेशान ना हो, मुझे एक दो घंटे के बाद आगे पीछे कॉल कर लिया करें। बहुत से बच्चे कॉल करते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है उन बच्चों की प्रॉब्लम सॉल्व कर पाता हूँ मैं, ठीक है। बाद बाकी सभी लेक्चर्स के वीडियोस तो यूट्यूब पे हैं ही, उसी के डिस्क्रिप्शन में नोट्स का लिंक दिया रहता है। बाद बाकी ये अपना ऐप है, सारे फीचर से लैस है। अगर आप इसको ले लेते तो आपको उसके बाद फिर कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती, आपको सब कुछ ऐप के अंदर मिल जाएगा। एक कंप्लीट क्लास की तरह एक अपना फिक्स टाइम बना लें कि हाँ इस टाइम पर हमें देखना है, और वह एक एक करके अपने लेक्चर्स खत्म कीजिए। ऐप लेने का मतलब हो गया कि आपको complete course with question answers, ठीक है, लाइव क्लास, सब कुछ आपको टेस्ट वगैरह सब कुछ आपको ऐप में मिल जाता है, ठीक है। तो उन सब चीजों से जरूरी, इन सब चीजों से जरूरी फिलहाल क्या है, पढ़ाई करना और रिवीजन करना, ठीक है। तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, ऑल द बेस्ट।